दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं Bihar Sakshamta Priksha के लिए फॉर्म कैसे भरें। यदि आप शिक्षक हैं तो Bihar Sakshamta Priksha के लिए 2024 के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के वेबसाइट पर आने के लिए इस लिंक पर आपको आना होगा। सबसे पहले गूगल ओपन करके website Hindi सर्च कर दीजिएगा। Website Hindi सर्च करेंगे तो पहले वाला लिंक दिखाई देगा। आपको आसान लगने के लिए बता रहा हूँ ताकि आपको लिंक खोजना ना पड़े। इस वेबसाइट पर आइएगा, आने के बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखिए लिंक मिल जाता है Job Notification का। इंपॉर्टेंट लिंक के नीचे है Job Notification, इस पर क्लिक कर देना है। इस पोस्ट पर आने के बाद में यहाँ पर देखिए छठा नंबर में Bihar Sakshamta Priksha दिया हुआ है। छह नंबर में यहाँ पर पैलेस नाम दिया हुआ है, यहाँ पर विज्ञापन संख्या दिया हुआ है। इसके सामने क्लिक here लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आपके सामने यह वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वैसे भी इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जहां से डायरेक्ट आप इस website Hindi पेज पर विजिट कर सकते हैं। तो इस वेबसाइट पर आने के बाद में सबसे पहले आपको पंजीकरण करना होगा। तो पंजीकरण करने के लिए रजिस्टर न्यू कैंडिडेट के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको फॉर्म को भरना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर फर्स्ट नेम दर्ज करना होगा, इसके बाद मिडिल नेम, लास्ट नेम है तो यहाँ पर कुमार आप दर्ज कर सकते हैं। इसके बाद आपको ईमेल एड्रेस दर्ज करना है। यहाँ पर देखिए स्टार मार्क्स लगा हुआ है तो इसको भरना कंपलसरी है। ईमेल आईडी नहीं भरेंगे फिर भी चल जाएगा। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दर्ज करना है, जो भी मोबाइल नंबर है आप दर्ज करेंगे। यहाँ पर आपको पासवर्ड दर्ज करना है। पासवर्ड किससे दर्ज करेंगे यहाँ पर मैं देखिए बता देता हूँ। पासवर्ड इस तरह से आप दर्ज कर सकते हैं। इन दोनों बॉक्स में पासवर्ड को कंफर्म कर देना है। इसके बाद रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देना है। रजिस्टर बटन पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल पर एक ओटीपी प्राप्त होगा। उस ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करना है। ओटीपी दर्ज करने के बाद रजिस्टर बटन पर क्लिक कर देना है। आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। अब आप यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मोबाइल नंबर दर्ज करिए, इसके बाद जो पासवर्ड बनाए होंगे उसको दर्ज करना है। लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। लॉगिन होते ही आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर शिक्षक का नाम दिखाई देगा। यहाँ से आपको जेंडर चूज कर लेना है, मेल फीमेल जो भी है सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से इस कैलेंडर के माध्यम से डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करना है। जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद इसी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर कंफर्म कर देना है। जो भी डेट ऑफ बर्थ वहाँ पर सिलेक्ट करेंगे इसी डेट ऑफ बर्थ को कंफर्म भी कर देना है। अब आपको यहाँ से कैटेगरी सिलेक्ट करना है। जिस कैटेगरी में आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी को दोनों में कंफर्म कर देंगे। यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है पीडीएफ में, जो कि एक एमबी से कम होना चाहिए। यदि आप पीडीएफ बनाने के बारे में जानना चाहते हैं तो सबसे पहले गूगल ओपन करिए और यहाँ पर देखिए ऑनलाइन पीडीएफ आपको सर्च कर देना है। गूगल में ऑनलाइन पीडीएफ सर्च करने के बाद यहाँ पर देखिए ऑनलाइन पीडीएफ कन्वर्टर पर क्लिक कर देना है। जो भी आपके पास फाइल रहेगा यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है और कन्वर्ट पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट यहाँ से Download हो जाएगा। यहाँ से आपको अपलोड कर देना है पीडीएफ।
यहाँ पर देखिए मैं फाइल को सक्सेसफुली अपलोड कर दिया हूँ। यहाँ से व्यू करके देख भी सकते हैं। यहाँ से आपको दिव्यांग की स्थिति सेलेक्ट करना है, यस नो में जवाब देना है। मोबाइल नंबर यहाँ पर रहेगा, ईमेल आईडी है तो दर्ज कर देना है। आधार नंबर इस बॉक्स में दर्ज करना है, जो भी आधार नंबर है आप इस बॉक्स में दर्ज करेंगे। यहाँ से आधार का आपको पीडीएफ अपलोड कर देना है अपलोड फाइल पर क्लिक करके। यहाँ से मैं आधार का पीडीएफ भी अपलोड कर दिया हूँ। अब आपको यहाँ पर मदर्स नेम दर्ज करना है, यहाँ पर फादर्स नेम दर्ज करना है। यहाँ से आपको पता दर्ज करना है, जैसे कि परमानेंट पता, जहाँ पर आपका अस्थायी पता है आप दर्ज करेंगे। विलेज जो भी है आप दर्ज करेंगे। इस तरह से आपको दर्ज करना है। यहाँ पर जिला चूज करना है, यहाँ पर जिला का नाम दर्ज करना है। याद रखिएगा मैं डेमो के लिए फॉर्म भर रहा हूँ। यहाँ से राज्य चूज करना है, यहाँ से बिहार टाइप करना है, यहाँ पर पिन कोड दर्ज करना है। इसके बाद आपको कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यहाँ पर दर्ज करना है। यदि दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर टिक कर देंगे, नहीं सेम है तो आपको यहाँ पर मैनुअली भरना होगा। तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए टीचर इन्फॉर्मेशन में आपको टाइप करना है, जैसे कि टाइप ऑफ नियोजित यूनिट, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है पंचायत, प्रखंड, जिला, जिस टाइप के आप शिक्षक हैं यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। पोस्टिंग की नियोजन इकाई का नाम यहाँ पर दर्ज करना है। यहाँ पर आपको टाइप ऑफ टीचर स्थानीय निकाय के नियमावली 2020 के अंतर्गत यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। ब्लॉक एलिमेंट्री टीचर यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, तो यहाँ पर मैं सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद यहाँ पर विषय चूज करना है, जिस विषय से आपका ज्वाइनिंग हुआ है, तो यहाँ पर हिंदी, इंग्लिश जो भी है आप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर नियोजन पत्र संख्या नंबर दर्ज करना है, ज्वाइनिंग किए होंगे तो यहाँ पर आपको दर्ज करना है नंबर, जैसे कि वन टू जीरो टू है तो आपको दर्ज करना है। नियोजन संख्या की स्थिति यहाँ पर सिलेक्ट करना है, जब भी आप ज्वाइन किए होंगे यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर उस पीडीएफ को अपलोड कर देना है। यहाँ पर देखिए मैं पीडीएफ को सक्सेसफुली अपलोड कर दिया हूँ। नीचे आना है स्क्रॉल डाउन करके, यहाँ पर आपको स्कूल का डिटेल यानी कि विद्यालय का डाइस कोड जहाँ पर आप रह रहे हैं, जो भी डाइस कोड है यहाँ पर आपको दर्ज करना है। यहाँ पर स्कूल का नाम दर्ज करना है, ब्लॉक यहाँ पर ब्लॉक का नाम दर्ज करना है जहाँ पर आपका स्कूल है। यहाँ पर जिले का नाम दर्ज करना है। इसके बाद आपको तीन जिला को चुनना है, जैसे कि पहले जिला में जो भी आप जिला रखना चाहते हैं यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। दूसरा में जो भी जिला रखना चाहते हैं आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। तीसरा में जो भी जिला रखना चाहते हैं आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। थ्री जिला का चुनाव करने के बाद यहाँ पर आपको कोर्स का डिटेल दर्ज करना है, जैसे कि मैट्रिक है तो बिहार बोर्ड से किए होंगे तो बी एस ई बी आपको टाइप करना है, पटना। यहाँ पर कॉलेज का नाम और स्कूल का नाम दर्ज करना है। यहाँ पर आपको पासिंग ईयर सेलेक्ट करना है, जिस वर्ष में आप पास आउट हुए होंगे यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको फुल मार्क्स टाइप करना है, यहाँ पर जितना मार्क्स प्राप्त हुआ होगा आपको यहाँ पर टाइप करना है।
डिवीजन यहाँ से सिलेक्ट करना है, परसेंटेज यहाँ पर टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको मार्कशीट अपलोड करना है। इधर मैं करता हूँ, यहाँ पर देखिए पीडीएफ में आपको अपलोड करना है, एक एमबी से कम होना चाहिए। यहाँ पर मैं मार्कशीट अपलोड कर दिया हूँ, देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर लिख रहा है ऊपर में। इसके बाद क्या करना है कि बारी बारी से सबको अपलोड कर देना है। यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं इंटरमीडिएट है, ग्रेजुएशन है, अपलोड करना है। यहाँ पर डिटेल अपना दर्ज करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर देखिए डिटेल्स ऑफ ट्रेनिंग क्वालिफिकेशन, जैसे कि डीएलएड, बीएड जो भी है आपके पास, अदर में है तो अदर में यहाँ पर दर्ज करेंगे। यहाँ पर देखिए मैं डीएलएड का दर्ज करता हूँ, एन आई ओ एस है तो एन आई ओ एस दर्ज करेंगे। यहाँ पर भी एन आई ओ एस का नाम दर्ज करेंगे। पासिंग ईयर यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, जो भी पासिंग ईयर है यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। फुल मार्क्स यहाँ पर आपको दर्ज करना है, जो भी मार्क्स आपको प्राप्त हुआ होगा आपको यहाँ पर दर्ज करना है। डिवीजन यहाँ से सिलेक्ट करना है, यहाँ पर परसेंटेज आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको अपलोड करना है सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट अपलोड करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। Details of teacher eligibility test यानी कि C TET, S TET, B TET जो भी पास होंगे यहाँ पर दर्ज करना है। जैसे कि पेपर वन टू है तो यहाँ पर लिखना है पेपर वन, टू है तो यहाँ पर कॉमा देकर टू लिख देंगे, वन है तो यहाँ पर पेपर वन केवल लिखेंगे। यहाँ से आपको ईयर सेलेक्ट करना है, जिस ईयर में आप पास हुए होंगे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको रोल नंबर दर्ज करना है, सर्टिफिकेट नंबर दर्ज करना है। क्वालिफाई है तो यहाँ पर यस नो में जवाब देंगे। यहाँ से आपको अपलोड करना है सर्टिफिकेट। यहाँ पर मैं सर्टिफिकेट अपलोड कर दिया हूँ। इसके बाद नीचे आना है और यहाँ पर देखिए फोटो अपलोड करना है। फोटो का जो बैकग्राउंड होगा वो हल्का व्हाइट होना चाहिए और 20 के बी से 100 के बी के बीच होना चाहिए। सिग्नेचर अपलोड करना है, उसी तरह से व्हाइट बैकग्राउंड होना चाहिए। तो यहाँ से मैं अपलोड कर देता हूँ फोटो। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर देखिए सेव बटन पर क्लिक कर देना है। सेव बटन पर क्लिक करते ही एप्लीकेशन सेव्ड सक्सेसफुली का मैसेज आता है। इसके बाद आपको प्रीव्यू देखना है। यहाँ से देखिए प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। प्रीव्यू आपके सामने दिखाई देगा, जो भी डिटेल्स है आपका यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है, सबसे नीचे आना है और यहाँ पर देखिए एडिट करना चाहते हैं तो एडिट डिटेल पर क्लिक करके कर सकते हैं। सब कुछ सही है तो पे करेंगे। यहाँ से प्रिंट भी निकाल सकते हैं, प्रिंट पर क्लिक करके यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो आप जहाँ पर भी सेव करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ से पे बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर ग्यारह सौ रुपया लिखा हुआ है कि आपको भुगतान करना है। पे भी आई ए सब पैसा से आपको पे करना है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। ग्यारह सौ रुपये पे करना है। यहाँ से क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड जो भी है आपके पास, नेट बैंकिंग आप यहाँ से पे कर सकते हैं। यहाँ पर बैंक का नाम सेलेक्ट करना है। इसके बाद में यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको रिडायरेक्ट करेगा आपके बैंक के वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर नेट बैंकिंग से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद आप डाउनलोड कर लीजिएगा फॉर्म को। इस फॉर्म को आप रख लीजिएगा फ्यूचर रेफरेंस के लिए। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो संबंधित कोई भी सवाल हो, सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। तो मिलते हैं नई वीडियो में। धन्यवाद।